आखिर क्यों मनाया जा रहा है आजादी का अमरित महतसब दरसल केंदर सरकार ने 12 मार्च 2021 से आजादी का अमरित महतसब मनाने की सुरुवात करी थी और 15 अगस 2022 में देश की आजादी के 75 साल पूरे होने वाले हैं और महात्मा कांदी जी के द्वारा की गई नमक सत्यागरा के 91 साल भी पूरे हो गए हैं ये जो प्रोग्राम है आजादी का अमरित महतसब इसके तहट एहमदाबाद में सावरमती आसरम से नवसरी में दान्डी तक का पद यातरा सामिल की गई थी इस पैदल मार्च के अकॉर्डिंग लगभक 38 किलोमीटर की यातरा सामिल थी देश भक्ती को जगाने के लिए 12 मार्च को 75 जगों पर एक साथ प्रोग्राम आयुजित किया गया था भारत की आजादी के 75 वर्षों को यादगार बनाने के लिए ये आजादी का अमित महतसब मनाया जा रहा है गान्दी जी ने 1930 में 12 मार्च को नमक सत्यागरा की घोसना करके दान्डी मार्च की सुरुआत की थी और ये यातरा 6 अप्रिल तक चली थी केंदर सरकार 15 अगर 2022 को भारत की आजादी के 75 साल को सेलिब्रेट करने के लिए इवेंट्स की एक स्रिंखला भी सुरू करेगी